संसार, जिए संसार, जिए समृद्ध। बहुत बहुत धन्यवाद सरवणन जी सबके लिए।
வாழ்க வளமுடன். ஜெய சம்ராஜ்.
வாழ்க வளமுடன். विश्व समुदाय सेवा संघ द्वारा इस सत्संग में वापस एक बार आपको आगमन करते हुए हमें बहुत खुशी हो रही है। सदन तुरीय ध्यान के साथ सरवणन जी से द्वारा बहुत अच्छा हुआ। अभी चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का विशेष प्रवचन है भोजन के ऊपर। हमारे साथ हैं स्कै प्राध्यापक रुक्मणी जी। रुक्मणी जी कई सालों से विश्व समुदाय सेवा संघ के साथ अपने स- सेवाओं को जुड़े हैं। इन्होंने क्रोम पे क्रोमपेट उमयालपुरम ट्रस्ट के साथ अपना पूरा कार्यक्रम कर रहे हैं। इसके अलावा दिल्ली जैसे बाहर शहरों में भी जाकर विश्व समुदाय सेवा संघ की sky yoga का प्रचार करने में इन्होंने काफी योगदान किया है। इसके अलावा स्वामी जी की कविताओं को हिंदी में अपने मधुर स्वर में अच्छी तरह गाए हैं, जिनको म- अभी तक जो सुने नहीं हैं कृपया बताइए, हम आपको पूरा उनका गाना शेयर करते हैं। आ, रुक अभी आज उनका तत्व देखिए, भोजन जो अपना पांच चीजें हैं, महर्षि बताते हैं कि हमें जीने के लिए जो पांच तत्व जिसके ऊपर हमें गुण और मात्रा में काबू रखना है, उसमें प्रथम चीज है भोजन। चलिए अभी सुनते हैं रुक्मिणी जी से भोजन के बारे में वेदात्री महर्षि जी का तत्व क्या है। रुक्मिणी जी।
हाँ जी, जी ये संसार, जी ये संसार सुन सकते हैं ना?
हाँ, आपकी आवाज आ रहा है मैम? जी, आपका आवाज बहुत अच्छी तरह सुनाई दे रहा है, आप चालू कर सकते हैं।
आवाज आ रहा है? मैं हाँ ठीक है, मैं शुरू करूं?
धन्यवाद।
ठीक है। पहले अपने इतना योग्य बनाने वाले गुरुजी को, गुरुजी के चरण स्पर्श करती हूँ और ये सुनने वाला श्रोताओं को भी मेरे नमस्कार और शुभकामनाएं। आ, आप सब लोग सोच रहे होंगे कि भोजन और ये वेदात्रियम क्या है, कोई मेल नहीं खाता है। मतलब गुरुजी ने तो यही सिखाया है ना, ध्यान करो, व्यायाम करो, अपनी सेहत अच्छी तरह रखो और आत्मविश्लेषण करो, इसके बारे में बात किया तो ठीक रहेगा। ये भोजन क्या है हमें तो मालूम है भाई, सुबह उठे, चाय पिया, नाश्ता किया और बाहर आए, दोस्तों ने बुलाया, थोड़ा मतलब ठंड का मौसम है भैया, समोसे गरम गरम मिल रहा है और भजिया बोंडा सब कुछ खाए। खाना तो क्या है, जो जीव मांगता है, जो स्वादिष्ट है, खाते चले जा रहे हैं, खाते चले जा रहे हैं। हमें कोई मतलब इसमें कोई सीमा ही नहीं है। मतलब जीव जो मांगता है, मतलब इतना समय, इतना मतलब अंतर होना चाहिए, वो सब नहीं देखते हैं, चलते चले जा रहे हैं, खाते चले जा रहे हैं। और दोपहर हुआ, घर में कुछ भोजन हुआ, आ, समय के अनुसार परिवार के सहित बैठकर खा रहे हैं। आज तो आजकल तो ये कोरोना चल रहा है, बहुत लोग बाहर नहीं जा रहे हैं, घर पे हैं। और माओ की मावें माएँ मतलब इतनी परेशान हो रही है बच्चों के साथ, हम देख रहे हैं, क्योंकि साधारण तरीके से स्कूल चले जाएँगे, मतलब शाम को 4 या 5 बजे आएँगे, टिफिन डब्बा में थोड़ा लंच दे दिया और श- इसके बाद शाम को आके उनको काम करना पड़ेगा किचन में जाके। लेकिन आजकल बच्चे घर में हैं और बहुत लोग बड़े भी घर में हैं, मतलब औरतों का काम पूरा पूरा तरह मतलब किचन में ही है। तो भोजन भोजन भोजन, इसी से हमारा शरीर बनी हुई है, ठीक है। ये गुरुजी के रास्ते में, ये vethathiri, ये आध्यात्मिक मार्ग में, ये इसका क्या संबंध है, ये थोड़ा सा हमारा मतलब बुद्धि में, छोटी बुद्धि में जो घुस आया उसी को हम आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। बहुत कुछ जो भी मौका है, जो भी त्योहार है, कुछ भी हो, घर में 4-5 लोग इकट्ठे हो जाते हैं, पहला काम, पहली बात जो है कॉफी पिलाना, चाय पिलाना या शरबत, ऐसे ही रुकेंगे, रात को जाएँगे, 4-5 घंटे रुकेंगे या 2-3 दिन रुकेंगे। तुरंत महिलाओं की काम है किचन में जाके क्या-क्या करना है, क्या सब्जी लाना है, कौन सा व्यंजन बनेगा, क्या पकान बनेगा, यही देख रहे हैं, देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं। बचपन से ही हम लोग देखते चले आ रहे हैं। हमारे घर की बात है, बहुत लोग आ जाते हैं हमारे घर में, रिश्तेदार लोग जो वहां गर्मी की छुट्टियां हुई आ जाते हैं। मतलब घर में कोई फंक्शन हो, त्योहार हो, जने हो, शादी हो, आज की तरह मतलब बड़े बड़े हॉल नहीं देखा जाता था पहले, घर में ही हो जाता है, थोड़ा सा पंडाल डाल दिया उसी में सब कुछ करेंगे। तो घर में मतलब बनाने वाला आ जाएगा, बनाएगा, यही है। सुबह नाश्ता, दोपहर का भोजन, शाम का कुछ और खाने का, ऐसे नमकीन वगैरह, फिर रात का भोजन, चलते चले आ रहे हैं, खा रहे खा रहे खा रहे। लेकिन थोड़ा सा जरा सा ये नहीं सोचा, मतलब सोचने का समय भी नहीं मिला हम लोगों को, अ, क्या खा रहे हैं, स्वाद है इसलिए खा रहे हैं या शरीर की स्वस्थ बने रहने के लिए खाते हैं, थोड़ा सा नहीं सोचा इतने दिनों तक, इतने साल तक नहीं सोचा, सच्ची बता रहे हैं मैं। ये इसमें अ, मनोसमृद्धि कला में आने के बाद ही मतलब थोड़ा सा सवाल प्रश्न अंदर से उठा, क्या है, क्यों ऐसे क्या कर रहे हैं, काय कल पहले सिखा दिया, उसी में बताया गया कि कितना भोजन ग्रहण करना है, किस समय पर खाना है और एक भोजन और दूसरे भोजन के बीच में कितना समय का अंतर होना है। तो उस दिन से हमारी छठी इंद्रिय अच्छा सा खुल गया, एक थाउजेंड वाट्स का बल्ब जल गया। आहा, क्या करते, कितनी गलतियां कर दिया जिंदगी में। जो बीमार हम पड़ते हैं, जो तकलीफ आती है, वो क्यों आती है, इसका सवाल मिल गया।
अच्छी तरह मिल गया। और हम सोचने लगे कि जब भी अस्पताल जाते हैं, मतलब ज्यादा वीजिंग था हमको, उसमें मैं बहुत परेशान थी 20 साल की पहले। तो डॉक्टर देखते हैं, जांच करते हैं, सुइयां लगाते हैं, दवाई देते हैं, तो क्या बोलते हैं, ये खाने की बात, खाने की पहले, ऐसे बोलते हैं। बुखार आता है तब भी, और ज्यादा कुछ हो जाता तब भी हॉस्पिटल में, अस्पताल में कहा जाता है कि ये ऐसा ऐसा खाना कीजिए, खाना लीजिए, ज्यादा खट्टापन नहीं होना चाहिए, तेल का भोजन मत लीजिए, और ज्यादा कड़ुआ या कसेला ऐसे। और डायबिटिक पेशेंट है उनको मतलब बिल्कुल मीठा नहीं खाना है। सभी कुछ आप सोच कर देखिए, सुबह से लेकर रात तक, मतलब बचपन से देख लेकर इतने मतलब बुढ़ापे में भी हर एक क्षण जो है ये भोजन का महत्व बहुत कुछ होता है, बहुत। हम लोगों ने क्या समझ रखा है, जा रहे कमा रहे, हमारा पैसा है, लेके आएंगे और घर में औरतें बना देंगे, खा लेंगे, इसमें क्या है, इसमें क्या गौर करना है, क्यों ध्यान देना है? नहीं, थोड़ा सा ये मन शांत होगा ध्यान के बाद, इस आवृत्ति को हम लोग थोड़ा धीमा करेंगे, तब सोचेंगे। एक एक बार, आजकल ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है दवाई ना लेता हो, या तो डायबिटिक होंगे या बीपी होंगे या मतलब हृदय का कुछ बीमार होगा, कुछ न कुछ, कुछ न कुछ। और ये 2020 कोरोना का पूरा तांडव मचा रखा है विश्व भर में। सभी लोगों ने जान लिया कि क्या कारण है, क्यों कर रहे हैं, इतना परेशान क्यों हो रहे हैं। डॉक्टर को फीस देते हैं, वहां मतलब कुछ और मिलता है खाने को अस्पताल में, उन वहां की न्यूट्रिशन होंगे उसके हिसाब से खाना है। और वहां से घर आ गए, घर में मतलब मतलब ऐसे नहीं रखेंगे, इतना काबू नहीं कर पाते हैं कि पत्नी से या अम्मा से बोल देंगे, हैं अस्पताल में आए, ऐसे खा लिया भैया, हमारा जीभ इतना मांग रहा है, थोड़ा सा तो दे दो, थोड़ा स्वादिष्ट तो दे दो। तो हम लोग क्या करते हैं, स्वाद के पीछे भाग रहे हैं। थोड़ा अभी अच्छा नहीं होगा तो छोड़ देते हैं, नहीं नहीं क्या कहना है, मेहनत करते हैं, कमाते हैं, थोड़ा भी स्वाद नहीं है, मीठा नहीं है, कड़वा नहीं है, ऐसे क्यों फीका फीका बना रखा है। इसलिए कहा गया है भोजन की ओर थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो हम लोग स्वस्थ रह सकते हैं। किस किस चीज में क्या क्या विटामिन मिनरल है, क्या हमारे अंदर जा करके सब ले करके वही सात धातुओं से बनता है, ये हम लोगों ने कायाकल्प में सीख लिया, सबको मालूम होगा। तो किस तरह की भोजन ग्रहण करने से वो रक्त, वो मज्जा, वो हड्डी सब अच्छी तरह रहेगा, जिसकी वजह से हम लोग स्वस्थ रह सकते हैं।
ये दुनिया में, संसार में हम लोग जन्म क्यों लेकर आए हैं, ये पहले सोचना है। ये जीने का मकसद क्या है, क्यों आए हैं? सिर्फ खा पी कर घूमने के लिए थोड़ी आए हम लोग, नहीं। ये दिव्य स्थिति क्या है, किस तरह से दूसरों की, दुखियारों की मदद करें, ये सोचने के लिए आए हैं, इसलिए आए हैं। पहले नहीं मालूम था क्यों आए हैं। अरे आए, अम्मा पापा ने पैदा कर दिया, आ गए। जितना भी मतलब अनुभव कर सकते हैं वो कर सकते हैं, उसी लिए आए करके बहुत लोगों की गलत फहमी है। नहीं, हम लोग इसलिए मनुष्य का रूप लेकर आए हैं कि जहां से आए उस दिव्य स्थिति को, दैविक दैव को समझ जाए, उसको समझकर उसी रूप में, उस समझने से थोड़ा सा हमारे अंदर शक्ति बनती है। दिव्य स्थिति से हम लोगों को जो मिलता है उसको लेकर दुखियारों की अपने से जो बनता है, ये द्वैत संस्कार में जो बताया गया उसी तरह अपने से जो हो रहा है, मतलब सिर्फ धन देने से नहीं, मतलब किसी को लिखना नहीं आता उनको लिख के दें, पढ़ना नहीं आता, अपने से जो बनता है, बुद्धि से, शरीर से, पैसों से, ज्यादा धन होगा धन से, हर तरह से किसी को मदद करके देखिए, उस दिन आपको लगेगा आहा पूरा पेट भर गया। सिर्फ भोजन ग्रहण करने से नहीं, दूसरों की दुख को दूर करके एक दिन देखिए, सही में अनुभव है मेरा, बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, आप ये सब बोल रहे हैं, भोजन के बारे में क्या बोलेंगे, क्या मतलब, कैसे ग्रहण करना, क्या करना, मैं नहीं बता रही हूँ। हमारी गुरु vethathiri महर्षि ने बहुत कवि कविताएं लिखी है, इसमें एक कविता लिखा है उसके बारे में बोलकर फिर हमारे आ, जो हमको अनुभव मिला उसको बताएंगे। उन्होंने ये बोला, सुबह जो है अच्छी नौ धान्यों से बने हुए मांड जो है उसको पी, पी लीजिए नारियल के साथ, ठीक रहेगा। सुबह काम करने के बाद, मतलब सुबह का कर्तव्य होता है वो सब करके वो सब काम कर लीजिएगा। फिर दोपहर के भोजन पर कई तरह की सब्जियां और चावल उसको ले लीजिए, अच्छा सा खाइए। मतलब सुबह का काम का मतलब हमें मालूम है क्या क्या करना है, व्यायाम करते हैं, ध्यान करते हैं, मेहनत करते हैं। मतलब किसान लोगों को देखिए सुबह सुबह चले जाते हैं, मतलब अपना हल लेकर चले जाएंगे, काम करेंगे। हमारे घर में जो कुछ बनता है काम, औरतों को किचन में और आदमी लोग जो है नौकरी के लिए बाहर चले जाते हैं। बच्चे आजकल स्कूल नहीं जा रहे हैं लेकिन चले जाएँगे जल्दी। अपने अपने को कोई भी मतलब उम्र वाले क्यों ना हो, सबको अपना काम होता है उसको करने के बाद। और बच्चे लंच में ले जाते हैं, वही दोपहर का भोजन है, उसमें ज्यादा तरह का सब्जी वगैरह होना चाहिए। शाम को जो है सब्जी और आटे से बने हुए आ, उसके माध्यम से बने हुए भोजन काफी है, ये बोल रहे हैं। चावल नहीं चाहिए, आटे से बने हुए रोटी हो, सूखा रोटी हो, पराठा हो, कुछ भी हो, उसको खाइए, वो काफी है करके लिखा है गुरु महान ने। और दूध को गर्म करके उसमें थोड़ा मीठापन मिला लीजिए, उसको पी लीजिएगा। चाय और कॉफी की जरूरत नहीं है करके एक कविता में लिखा उन्होंने। सुबह क्या खाना है, दोपहर में क्या खाना है, मतलब एक भोजन और दूसरे भोजन इसके बीच में कम से कम तीन घंटे की अंतर होना चाहिए। तुरंत तुरंत नहीं खाना है, क्योंकि अंदर भी एक कारखाना है हमारे शरीर के अंदर, वो भी वो डाइजेस्टिव सिस्टम भी काम करता है, खींच लेगा पूरा जितना चाहिए शरीर के मन को जितना चाहिए खींच लेगा, बाकी सब और मल और मूत्र के द्वारा माध्यम से छोड़ देगा। तो समय देना पड़ता है इन सब भोजन ग्रहण करते समय। चाय कॉफी की बिल्कुल इन्होंने मना किया, लेकिन ये जड़ बूटियों से बनी हुई चाय हम लोग पी सकते हैं। और सब्जी की सब्जी को उबाल कर वो जो पानी मिलता है, वो रस जूस मिलता है, उसको पी सकते हैं। फल वगैरह खा सकते हैं अपने स्वास्थ्य के लिए। बीच बीच में जो मतलब बच्चों की आजकल आजकल बच्चों की आदत है पिज्जा खाना, चिप्स वगैरह खाना, एक कुरकुरे, ये सब कुछ भी नहीं, सभी कुछ हानिकारक है, नहीं देना है। वो लोग तो जिद करेंगे ही, लेकिन बड़े लोग माँ बाप इसको समझकर बच्चों को समझाना पड़ता है कि बेटा ये सब ठीक नहीं है, इसी की इसकी जगह में आप फल खाइए, ये बोल सकते हैं। क्योंकि अंदर का मशीन जो है शक्ति जो देता है उसी को लेता है, जो अनचाह चीजों को बाहर छोड़ता है। आप लोग ऊपर डालते चले जाएँगे, डालते चले जाएँगे, हम लोग उसको कष्ट दे रहे हैं, उस मशीन को, उस यंत्र को हम लोग कष्ट दे रहे हैं, कष्ट करके वो निकालता है। तो इसी की वजह से हम लोग को बीमारियाँ आती है, पेट में दर्द होता है, उसके संबंधित बाकी शरीर भी कष्ट झेल रहे हैं, उनको भी मतलब दिक्कत होगा बाकी सब काम करने में। और थोड़ा सा मैंने एक्यूप्रेशर का ट्रेनिंग लिया है, आ, उसमें समय भी दिया है, कौन कौन सा आ, शरीर के अंग जो है किस समय काम करता है करके, ये भी जानना बहुत जरूरी है। क्योंकि आजकल क्या होता है मालूम है, समय के अनुसार कोई नहीं खाता। ज्यादातर लोग मतलब मोबाइल में होते हैं और ऑफिस नहीं खुला लैपटॉप में होते हैं, और बच्चे जो हैं समय नहीं बीत रहा करके कंप्यूटर के सामने में बैठे रहते हैं, बैठे रहते हैं। इसलिए ठीक समय पर खाना, ग्रहण करना नामुमकिन है, नहीं खाते हैं। जब उनको मन करेगा तभी खाएँगे। तो देखिए क्या-क्या होता है, ये लंग्स और लार्ज इंटेस्टाइन, इसका समय हम बता रहे हैं, धीरे से बता रहे हैं, आप रखिएगा, याद रखिएगा। लंग्स फेफड़ा जो है 3 A M to 5 A M अच्छा सा काम करता है। लार्ज इंटेस्टाइन ये जो है 5 A M to 7 A M, और हमारे पेट स्टमक जो है 7 टू 9 ए एम, स्प्लीन जो है 9 टू 11 ए एम, हृदय जो है 11 A M to 1 P M, small intestine आते हैं, छोटी आते जो है 1 बजे से लेकर 3 बजे तक, 1 to 3 P M, bladder 3 P M to 5 P M, kidney जो है 5 टू 7 पी एम काम करता है वो अपने आप को ठीक करने का समय। और पेरिकार्डियम ब्रेन दिमाग जो है 7 बजे से 9 बजे तक, that is P M. Spinal cord हमारी मेरुदंड ट्रिपल वार्मर कहते हैं उसको, वो 9 P M to 11 P M. Gall bladder 11 to 1 A M, liver जो है 1 बजे से 3 बजे ए एम। ये सब क्यों बताया गया है, इस समय में वो अंदर की ये अंग काम करते हैं, तब उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए हमें। उस कोई किसी किसी लोगों को देखा रात की 10-11 बजे भी भोजन ग्रहण करते हैं, वो ठीक से हजम नहीं होगा, जरूर नहीं होगा। ज्यादातर मैंने ट्रेन में देखा, यात्रा करते समय देखा, दौड़े दौड़े आएँगे, इतने रात एन मौके पर आएँगे, आएँगे चढ़ेंगे और 10, साढ़े दस, ग्यारह बजे भी भोजन ग्रहण करते हैं। सच्ची में उनको मतलब ये ठीक नहीं है, उनको समझना चाहिए। पहले बोलते समय उनको गुस्सा ही आएगा, लेकिन जब पेट में दर्द होगा, तकलीफ होगा, अस्पताल में जाएँगे, वो ऑपरेशन तक जाएगा, क्यों इतना दिक्कत क्यों होना है। बाद में समझने से अच्छा है पहले ही समझ ले, ऐसी मनोसमृद्धि कला में आकर अभ्यास ले लें, बड़ों की गुरु महान की बात सुन ले। पहले सुनने की क्षमता जो आदमी रखता है वो स्वस्थ जी सकता है। यही अंदर लाने का प्रयास है सब हमारी तरह के आचार्यों की, यही प्रयास करते हैं। पहले मतलब क्या-क्या उनको मतलब दिक्कत है वो समझते हैं, उसको ठीक करें, फिर ध्यान और व्यायाम सिखा सकते हैं। क्योंकि जो भी आ, नया लोग आते हैं अंदर, तुरंत ही अगर व्यायाम सिखाना शुरू करें या तुरंत ध्यान दें, कायाकल्प दें, नहीं, ये ठीक नहीं रहेगा। उनको मतलब बहुत दुखी होकर आते हैं, बहुत बीमारियाँ उनके अंदर है, वो समझ है। ये सब हम क्यों बोल रहे हैं, ये भोजन के बारे में जानकारी रखना बहुत अनिवार्य है। नीचे बैठकर सुखासन में केले के पत्ते में रखकर भोजन ग्रहण करना, वो गरम जितना भी अच्छा क्यों ना हो, बासी वाला खाना थोड़ा प्रयत्न कीजिएगा ना खाएँ। और ज्यादा मिर्चा, ज्यादा खट्टा, ज्यादा में वो भी नहीं चाहिए। सभी कुछ बराबर हो। छह तरह का, छह तरह का स्वाद हमारे प्लेट में हो, वो थोड़ा ध्यान रखें। सभी स्वाद अंदर जाएगा तभी वो वही सात धातुओं के रूप में बनकर हमारा शुक्ल शोणित बनता है, that is sexual vital fluid. वो जितना अच्छा होगा, गाढ़ा होगा, इतना ठीक क्वालिटी अच्छा रहेगा, उसी के माध्यम से, उसी की वजह से हमारी स्वास्थ्य बनी रहेगी। तो हम लोग जितना आसान समझ रखा था हम लोगों ने, अंदर जा रहे हैं, कुकर ले लिया, दाल चढ़ा दिया, सांबार और सब्जी बन गया, अच्छा सा तेल डालकर फ्राई कर दिया, खा लिया। नहीं, इतना आसान नहीं है। थोड़ा सोच समझ कर हमारे स्वास्थ्य जिस चीज से बनता हो, किस तरह से बनाने से हम लोग ठीक रह सकते हैं, क्योंकि ठीक रहेंगे, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ दिमाग है, तभी ये आध्यात्मिक यात्रा में विजय पा सकते हैं हम लोग। क्योंकि इसके अंदर आ गए, अच्छी तरह गुरु ने समझाया और ये भी समझना और उसको लागू करना। समझ तो लेते हैं लोग, तो बहुत समझते हैं, सुनते हैं, बोलते कहते चले जाएँगे, वाह बढ़िया है भाषण, बहुत बढ़िया है। नहीं, वो काफी नहीं है, there is not enough. तो उसको जिंदगी में लागू करना। इतने दिनों से, इतने वर्षों से गलतियाँ हो गई बहुत, तबीयत बहुत बिगाड़ दिया हम लोगों ने, लेकिन इसमें आने के बाद कम से कम अपने परिवार में पहले अपने आप को ठीक करें, किस तरह से हम लोगों ने खाना ग्रहण किया। और उसके बाद आलियार में जाएँगे तो कैसे मालूम है ना सबको, साढ़े सात बजे आठ बजे के अंदर नाश्ता मिलता है, फिर क्लासेस चलती है, फिर एक बजे डेढ़ बजे फिर थोड़ा सा आराम करते हैं, फिर फिर से शुरू होगा क्लास। वहाँ हो सकता घर में आने से क्या होगा, वो सब कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, दस बजे ग्यारह बजे नाश्ता ग्रहण करते हैं और दो ढाई या तीन बज जाता है लंच खाते खाते। और ऑफिस से देर से आएँगे तो और भी बीच में भूख लगेगा तो ऑफिस जाने वालों को बहुत देखा चाय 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 पीते रहेंगे। उससे क्या होगा, उनकी भूख मिट जाती है, ठीक से खाना नहीं खाएँगे।
और इसमें लड़ाई भी आती है, बहुत आदमी लोगों को देखा, मतलब हमारी पतिदेव को भी मतलब ऑफिस जाते समय कहते थे, तुमको कुछ काम नहीं है क्या? जब देखो जब देखो रसोई में सिर्फ बुलाते रहते हो, खाना खाने आओ, खाना खाने आओ करके। गुस्सा भी आता है उनको, क्योंकि चाय पीकर आए हैं बाहर से या कुछ चटपटी चीज मिल जाए तो उसको भी ग्रहण कर लेंगे। तो यहाँ क्या मिले, क्या खाने को मन करेगा उनको, कुछ नहीं करेगा। तो सही समय इसका होना चाहिए। हमने आपको पढ़कर भी सुनाया किस किस समय में शरीर का किस किस अंग काम करता है, उनको अच्छा सा काम करने दीजिए। और आज भी मैं यहाँ भाषण देने से पहले तैयार करके आई हूँ, थोड़ा सा होकर खा लेंगे। इसके पहले थोड़ा फल खाया। अच्छे आचार्य गुरु से शिक्षा दीक्षा लेकर हम लोग अपनी मतलब पूर्वजों की पुण्य से इस काम में आए, दूसरों की बिगड़ते हुए जिंदगी को सुधारने के लिए आए। तो पहले हम लोगों को क्या करना है, हमारे कर्तव्य क्या है, ये पहले समझना है। दूसरों को बोलने से पहले, उनको बुद्धिमती देने से पहले, हम क्या चीज है, हम सही तरह से रह रहे हैं क्या, ठीक से व्यायाम करते हैं, ध्यान बैठने से ध्यान के लिए बैठते हैं, सिर्फ ध्यान करते हैं या और कुछ? क्योंकि हमको ये अनुभव में मिला, वॉकिंग करते हैं लोग बाहर, देखा मैंने सड़क में, वॉकिंग तो जरूर करेंगे, चलेंगे, उनका ध्यान पूरा क्या होगा मालूम है? बात करते करते मालूम चला कि हाँ टिफिन बन गया होगा, जाकर खाना है, गरम होगा या मीठा होगा, ये देखना पड़ेगा, ऐसे सोच सोच कर जा रहे हैं। तो ऐसे वॉकिंग में कोई फायदा नहीं है। वॉकिंग करो, पूरा शुद्ध हवा को ग्रहण करो और ये सोचकर ये काम करो कि ये वॉकिंग अपने स्वास्थ्य के लिए कर रहे हैं। बहुत सरल तरीका है, வாழ்க வளமுடன் जीए समृद्ध बोलो या अपने भगवान इष्ट देवता की नाम लेकर जाओ, तब जो काम करने के लिए समय आप लेते हैं उसका पूरा लाभ हो। तो ये भोजन किस तरह से करना है, सुबह जो है हल्का सा, दोपहर में कई तरह की सब्जी वगैरह, दाल, पालक कुछ भी हो, और जिस जिस तापमान में, जिस जिस देश में जो जो मिल रहा है वही ठीक रहेगा। ये नहीं है कि यहाँ बैठकर फॉरेन वाला पैसा और कुछ और खाएंगे तो हमें ठीक नहीं रहेगा, वो हजम ही नहीं होगा। पहले यहाँ से बाहर से बहु लोग विदेश जाते हैं, वहां मतलब थोड़ी दिन थोड़ी साल रह के रहे उनको मतलब ऐसा लगता है कि यहाँ कुछ नहीं है, वहां का खाना बहुत स्वादिष्ट है, वो सब खाने लगते हैं, लेकिन अंदर हजम नहीं होगा। हमने जो बचपन से आदत डाल रखा है उसी को खाना है। भारत में जी रहे हैं, मतलब साउथ में जी रहे हैं या नॉर्थ में जी रहे हैं। दिल्ली वालों को रोटी बहुत अच्छा सा हजम होगा, मद्रासियों को वैसा नहीं है। सब कुछ जाके खा रहे हैं, आ रहे हैं, मिल मिला कर खा रहे हैं, लेकिन उनको देखिए मद्रासी वहाँ जाएगा तो तुरंत ये कहाँ शरण बाबा होगा ये ढूंढेंगे पहले, इडली सांभर, डोसा सांभर, चावल ये मिलेगा तो अच्छा रहेगा कि वहाँ के लोग यहाँ आते हैं तो ढूंढेंगे क्या, चपाती। अरे भाई चावल खा खा करके ऊब गए, हमको मतलब चपाती चाहिए। बहुत सुना मैंने, सुना। तो सिर्फ खा पी कर घूमने के लिए हम लोग पैदा नहीं हुए इस धरती पर। ये दिव्य स्थिति को पहचानना है। दिव्य स्थिति को गुरु ने पहचान लिया, उनकी ओर से हमें एक अच्छा सा दीक्षा मिला, किस तरह से जीना वो तरीका भी मिला, और बहुत समझा कर हमें ये सेवा करने के भी उन्होंने, हमारे गुरु महान ने हमको मौका दिए। इसको लेकर उन्होंने जो बताया पांच चीज, भोजन, मेहनत, आराम, ऐसे पहले भोजन ही दिया है। उसके हिसाब से अच्छी तरह उसको समझ लें हम लोग कौन सा सब्जी खा रहे हैं, कौन सी फल ले रहे हैं। दो फल इकट्ठा नहीं खा सकते हैं। सब्जियां को मतलब ऐसे ही कच्चा खाने वाले सब्जी है उसको ज्यादातर लीजिएगा। चालीस पचास उम्र के बाद जो है ये सलाद वगैरह बहुत फायदा करेगा। बच्चे नहीं खाएंगे, थोड़ा सा उनको डेकोरेट करके दे दीजिएगा, एक प्लेट में चम्मच डाल करके वो लोग खा लेंगे। बेलपूरी वगैरह वगैरह में एक अच्छा ही सब्जी, गाजर वगैरह डालते हैं, ककड़ी डालते हैं, वो सब अच्छा है। लेकिन माओ को थोड़ा सा मतलब ऐसे ही कहानी बोलकर उनको बना बना कर देना पड़ेगा। इतना जल्दी नहीं आएंगे उनको, मतलब सजी हुई चीजें, बाहर की चीजें बहुत, और बच्चे जो खाते हैं वही पसंद करेंगे, लेकिन इनकी इतना सामर्थ्य होना चाहिए माओ माओ की। आजकल धीरे से कहानी सुनाकर ऐसे धीरे धीरे से सहलाकर, ये बेटा खा लो अच्छा रहेगा, कल तुमको मिलेगा करके बोलिए, जरूर वो लोग ग्रहण करेंगे। डॉक्टर की बोलने से या अस्पताल में भर्ती होने के बाद लिस्ट में हो होगा तभी हम मतलब अच्छा भोजन ग्रहण करेंगे, ये बात दिल से हटाकर दिमाग में ये रखना है, हम लोग सिर्फ अपने स्वाद के अनुसार खाना ना खाए, भोजन ग्रहण ना करें, और स्वास्थ्य के लिए, अपने स्वास्थ्य के लिए भोजन सही समय पर सही ढंग से, मतलब।
डाइनिंग टेबल में भी बैठ जाएँ तो पैर नीचे ना कर कर थोड़ा सा मोड़ के रखिएगा, तब पूरा संचालन अच्छी तरह होगा। जिससे हो रहा है प्रयत्न कीजिएगा नीचे कुछ बिछाकर, चटाई वगैरह कुछ बिछाकर नीचे सुहासन पर बैठकर भोजन ग्रहण करने से पेट थोड़ा दबता है। जो मात्रा बताया गया है उसकी तरह, उसके मुताबिक हम लोग खाना खा सकते हैं, तो ठीक से हजम भी होगा और कोई रोग भी नहीं आएगा। इतनी बात है, इतनी बात है। और खाने में, भोजन में आ, काली मिर्च जो पेपर जो बोलते हैं वो ज्यादा सा इस्तेमाल कीजिएगा। हमारे रसोई घर जो है पूरा डिस्पेंसरी है, आप ही लोगों को मालूम है, मालूम होगा। अदरक, हरी धनिया, सौंठ, लहसुन, जीरा, अजवाइन, ये सब क्यों रखा है? भोजन के साथ इसको मिलाकर खाने से हजम भी ठीक होगा, हमारी शरीर की दर्द भी ठीक हो सकती है। क्योंकि अनुभव में बता रहे हैं, जितना भी बाहर टहल के आते हैं, हमारे पति के साथ बहुत सेवा करना पड़ती है। दिव्य स्थिति ध्यान इनसे मतलब जो मैंने लिया है शक्ति, वो पचास प्रतिशत उनको चला जाएगा। इतना सेवा मतलब तेल मसाज करना है उनको, साथ साथ कुछ सब कुछ काम करके देना है। तो हम कैसे अपने आप को ठीक करते हैं? व्यायाम तो है, ध्यान भी है, लेकिन हम रोज रात को दूध में हल्दी और गोल मिर्च डालकर पीते हैं। उससे क्या होता है, सारा शरीर का दर्द भी ठीक होता है, एक फुर्ती भी आ जाती है। तो इस तरह जो कहते कहते चले जाते हैं भोजन के बारे में, ये सोचना पड़ता है। हर एक की जिंदगी में ये अनुभव आया होगा कि हमारी अम्मा, नानी, दादी, हमारी बचपन, इससे इसमें हम लोगों ने किस तरह की भोजन ग्रहण किया, थोड़ा सा सोच के देखिएगा। खास तौर से हमारे घर में बोल रहे हैं, आ, मंगल और शुक्रवार को औरतें तेल स्नान करते हैं। तेल स्नान करना बहुत जरूरी है, ये एक नियम बना के रखा था। उस दिन ये गोल मिर्च वाली आ, कुछ मिल जाएगा, आ, सांबार या चटनी ऐसे कुछ मिल जाएगा, जरूर खाना होगा गोल मिर्च वाली या अदरक वाली। और बुधवार शनिवार को पुरुष लोगों को तेल स्नान करना ही पड़ेगा, किसी तरह भी हो, कुछ भी हो, कहीं भी जाना हो, सुबह उठो करो। और उस दिन भी ऐसे ही बनेगा, मतलब गोल मिर्च और अदरक का या पुदीना वगैरह वो दवाई की तरह लेते थे, तो इतना अच्छा सा हमारा सेहत था। और घर में पैदा होती थी ये केला, पालक, सहजन का पत्ता, वो सब सब बाहर जाने की जरूरत नहीं था, वो सब खाने से अच्छा था, हमारी मतलब आँखों में भी रोशनी थी, अच्छा था। ये सब हम लोगों ने छोड़ दिया, घर में पौधा उगाना तो छोड़ दिया बहुत लोगों ने, मिलता नहीं है। बाहर की सब्जियाँ लेके खाते हैं, वो कहाँ से किस तरह हमारे तक पहुँचता है, ताजा है, कुछ भी नहीं मालूम है। जो मिला ले लिया, खा लिया। तो उस समय को सोचते-सोचते लगता है कि कितने अच्छा था हमारा सेहत। सच्ची बता रहे हैं, फ्राइडे को, शुक्रवार को भी स्कूल जाना पड़ता था नौ बजे, फिर भी छह बजे उठो, तेल लगा के आ, स्नान करो, फिर जाओ। अच्छा सा रहेगा डब्बा में, वो गोल मिर्च वाली सांबार होता है, उसका खाने में क्या होता है, शाम को आते हैं। आजकल बच्चे बिल्कुल पालक भी नहीं खाते, अगर डोसे में डाल दिया, वड़ा में डाल दिया खाएँगे, लेकिन वैसे नहीं खाते। थोड़ा सा माँ या दादी कोई भी हो घर में बड़े लोग, या जो इस सबको समझते हैं, मानते हैं, धीरे से बोलिएगा, गाना गाकर बोलिए या कहानी सुनाकर बोलिए बच्चों को। इस तरह से खाना से सेहत अच्छा रहेगा, तभी तुम क्लास में अव्वल आओगे। ऐसे सब बोलना पड़ता है, थोड़ा थोड़ा ताजा करना पड़ता है उनको, करेंगे तो बच्चे मान जाएँगे। इसी तरह पुराने लोगों की बात, वो लोग कभी डॉक्टर के पास नहीं गए। हमारे अप्पा भी, हमारे पिताश्री ने भी आखिरी तक जब जहाँ तक हो सके हो सके अस्सी तिरासी साल तक जिए। वो उनको मतलब अस्पताल का रास्ता नहीं मालूम था, पूरा ऐसे ही बोलेंगे, हाँ अदरक ले लेंगे, सौंठ ले लेंगे, ये नींबू जूस पी लेंगे, ऐसे ही ऐसे ही प्राण जाने तक ऐसे ही था। और कोई चारा नहीं था कर, करके हमारे भैया ले गए थे गाजियाबाद में, लेकिन उनको अपनी होश में रहकर अस्पताल का नाम ले लिया। हमारे दादी को भी मैंने देखा किस तरह से कहते थे, वो सब सोच कर लग रहा है कि कौन सा मेडिकल कॉलेज में उन्होंने पढ़ाई की, कहीं नहीं, अनुभव, अनुभव, उसी अनुभव ने उनको सिखाया सभी कुछ। इन सब प्रकृति के साथ, कुदरत के साथ मिलकर उनके महत्व समझकर अगर जिए तो समृद्ध तो जिएँगे जरूर, स्वस्थ जिएँगे, हम भी अच्छा सा जिएँगे, सुखी जिएँगे, दूसरों को भी इसी लहर को हम लोग फैला सकते हैं। तो भोजन इतना नाम दिया है, हमारे वो फोटो भी देखा, नटेश भैया ने भेजा, पूरा थाली में भरा हुआ था, <laughs> देखकर लगा कि ये सब बहुत दिन के मतलब अपने नौ या दस साल में खाया होगा इसे। आजकल नहीं हो रहा है, बिल्कुल नहीं हो रहा है। जितने भी स्वादिष्ट भोजन सामने आए, लगता है आ क्या है तुम्हारे लिए, तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए क्या है, उतना ही लो करके। आ, ये कहाँ नहीं हो सकता मालूम है आप लोगों को, शादी के घर में नहीं हो सकता है। अपनी रिश्तेदार की शादी में गए या दोस्तों की शादी में गए, उनका प्यार भरी विनती है, संकोच मत लीजिए, खा लीजिए, खा लीजिए और लीजिए और लीजिए करके। तो वहाँ भी हमको सतर्क रह के बोलना पड़ेगा, भाई हमारे स्वास्थ्य हमको मालूम है ना, तुम्हारा ना मेरा, हम जितना खाए खाए। तो वहाँ इतना मतलब वेस्ट भी करते हैं खाने को, भोजन को, और जितना भी मतलब घर पे ना खाया हो ऐसे टूट पड़ते हैं। वो थोड़ा सा प्रयत्न करके हमें देखना पड़ेगा कि क्या खाएँ। आए दो दिन के लिए आए, एक दिन में ही हो जाता है आजकल की शादी, दो तीन दिन कहाँ है। तो क्या खाना है, सुबह घर में कैसा था वैसे ही, हमारी पेट कितना सहन करेगा उतना ही लेना, वहां भी दूसरों के लिए नहीं, हम अपने लिए जी रहे हैं। हमारा पेट क्या है, जितना हजम करेगा हमको मालूम है, तो उसी तरह करना है। इतना सीख करके, इतना समझ करके करेंगे तो डॉक्टर के ज-, से के पास जाने की कोई जरूरत नहीं है, इतना दवाइयों की खर्च करने की भी जरूरत नहीं है। और ये पते की और खुश की बात है कि पैंडेमिक टाइम है कोरोना, जितने लोगों की जिंदगी में कितना दुख पहुंचाया हम लोगों ने देखा है। थोड़ा कम हो रहा है, लेकिन हमारे तरह आचार्य मनोसमृद्धि कला में जो जिन्होंने ट्रेनिंग लिया, अभ्यास लिया, किसी को भी नहीं आया। ये खुश की बात है। ये बात ऐसे ही मतलब रहने दीजिए, ऐसे ही जाने दीजिए। सबको हम लोग अ, पूरा शुभकामनाएं देंगे। हमारी कला को गुरुजी के द्वारा जो मिला वो जहां तक हो सके सबको धीरे-धीरे बताएं। पहले लोग नहीं आएंगे, लेकिन ये बताना बहुत जरूरी है कि इसमें ये समृद्धि कला में, मनोसमृद्धि कला में क्या मिलता है, क्यों कर रहे हैं। हर एक छोटी-छोटी सी बात को लेकर, भोजन मतलब बहुत छोटी सी बात है, लेकिन हमारे गुरु महान ने इसको लेकर के ही पूरा तत्व समझाते थे। इ- इडली को लेकर, लड्डू को लेकर, ऐसे ही बात करेंगे। तो भीड़ में से एक अ, आदमी ने पूछा भी था उन, उनसे, क्या है तत्व नहीं बता रहे हैं गुरुजी, ऐसे ही बोल रहे हैं, ऐसे ही बोल रहे हैं। तो आखिरी में बोला यही तो हम बता रहे थे। उसके माध्यम से, उसकी सहायता से उन्होंने सब कुछ समझा दिया था। जितने भी प्रकार की हो, कैसे भी हो, जहां भी रहते हो, उस तापमान में जो मिल रहा है, जो फल मिलता है वो खा सकते हैं। ये नहीं कि बहुत महंगा है भाई हमसे नहीं होगा, नहीं, केला तो मिल सकता है, वो तो खरीद सकते हैं। तो ये भावना अंदर आना है। तो भोजन से ही शरीर बना है, अच्छी तरह से, समय से, स्वाद के लिए नहीं, आरोग्य स्वास्थ्य के लिए खाए हुए भोजन से हमारा दिमाग सही तरह से काम करेगा, दूसरों के लिए भी पूरा मददगार होगा। क्योंकि आदमी ने यहाँ या आदमी आज वैज्ञानिक रूप से इतने उन्नति मिला उनको, कैसे मिला? दिमाग की वजह से मिला। कंप्यूटर क्या है, वो भी मनुष्य के दिमाग से ही, उस सेल से ही बना हुआ है।
तो आदमी स्वस्थ रहेगा, संतुष्ट रहेगा, स्वस्थ रहेगा, तभी तो ये सब हो सकता है। पहले पैदल चलता था, फिर धीरे से चक्र बनाया, फिर धीरे धीरे बैलगाड़ी, फिर हाथी घोड़ा, धीरे धीरे से एक एक कर सोच सोच कर सोच सोच कर अपनी दिमाग लगाकर इतना दूर तक हम लोग पहुंचे। आ, कल भी मैंने न्यूज में देखा कि हवाई जहाज की तरह जाने वाली एक ट्रेन भी पता किया, नाम कुछ लिखा है मालूम नहीं है, सजाती नहीं है और भी मतलब इतना तेजी से चलेगा और उसके अंदर इतनी पूरी सुविधाएं हैं। आदमी देखिए मनुष्य क्या क्या कर सकता है। तो इतना तक पहुंचा है, मतलब थोड़ा प्यार और करुणा से जहां से आए, इतनी पूरी अच्छी दिमाग लेकर आए, उस दिमाग को मन के गुलाम बनने मत दीजिएगा। अगर मन की गुलाम बन गए तो जो स्वादिष्ट होगा उसी को खाने में हम लोग मजबूर हो जाएंगे। दिमाग वहां लगाएंगे तो स्वस्थ रह सकते हैं। स्वस्थ रहने के लिए थोड़ा मेहनत तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि आदतों से हम लोग बिगड़ गए हैं और कुछ नहीं है। आदत पड़ गया, जो भी सामने देखा, बहुत दुकानों में देखा कि मिठाई की दुकान में देखिए इतना रंग बिरंगे रंग बिरंगे रखा हुआ है, कुछ भी ठीक नहीं है। न्यूज में मतलब पिछली साल पढ़ने को मिला कि एक बार दिवाली में बनी हुई मिठाई सब खराब था, उसको सील कर दिया गया पूरा पूरा दुकान में। तो घर पे बनाइए, गुड़ से बनी हुई, अच्छी देसी घी से बनी हुई, घर पे थोड़ा सा बनाकर खाइए। सभी स्वाद लेना बहुत जरूरी है, सभी स्वाद होना चाहिए, मतलब कड़वा भी, मीठा भी, खट्टा भी, सब कुछ समय के अनुसार लीजिएगा। अपना पेट के अंदर भी एक घंटी है, घड़ी है, हम लोगों ने 14 पॉइंट एक्यूप्रेशर में सीखा है, उसकी चारों ओर नाभि की पूरे और करते हैं, उसके अनुसार कीजिएगा, पेट अच्छा रहेगा। अस्पताल जाने की जरूरत नहीं है। फल वगैरह, सब्जी वगैरह, नट्स भी अच्छा होता है, भोजन में ग्रहण करना बहुत जरूरी है। बादाम, अखरोट और ये आ, क्या बोलते हैं, किशमिश वगैरह। पेट की दर्द ठीक करने के लिए बड़ी वाली ये किशमिश मिलता है, वो उसको थोड़ा सा गर्म पानी में खौलाकर उसको लेने से ठीक से कॉन्स्टिपेशन ठीक हो सकता है। अदरक से ज्यादा बड़ी दवाई कुछ भी नहीं है ये खांसी जुकाम ठीक करने के लिए। तुलसी, वो भी, सौंठ ये वगैरह बगल में रखिएगा। तुरंत ही मतलब आजकल के आदमी क्या करता है, तुरंत ही डॉक्टर के पास जाना है, वहां से दवाई या दु, दुकान से ले लेते हैं। वो उस समय अच्छा लगेगा, लेकिन अगल बगल में जो ग्रंथियां हैं उसको खराब कर सकता है।
मन को शांति रखने से ही ये सब बातें दिमाग के अंदर घुस सकता है, उसके मुताबिक हम लोग जिंदगी जी सकते हैं। शांति नहीं है, हड़बड़ी में है, थोड़ा सा गुस्से में है, ये सब बातें क्या है, कहती चली जा रही है, मतलब घर में बड़े लोग बोल रहे हैं, यहाँ भी भाषण में यही बोल रहे हैं, ऐसे लगेगा लोगों को। लेकिन हाँ, इतने दिन से जो नहीं हो पाया, थोड़ा सा कल से या आज रात की भोजन से आप इसका इस्तेमाल करके लागू करके देखिएगा, कितना अच्छा लगेगा। मतलब आठ बजे के अंदर, कम से कम नौ बजे के अंदर सुबह का भोजन ऐसे करना है। और दोपहर के भोजन में क्या लेना है, ये दाल वगैरह, तुअर दाल या मूंग दाल, मतलब वायु ज्यादा प्रकट करता है, उसके लिए क्या करना है, उसमें थोड़ा सा घी डालिएगा। घी को गर्म करके खाने से कुछ नहीं होगा, फैट नहीं बढ़ेगा। थोड़ा सा उसको बिना तेल की भून करके बनाएंगे तो वो गैस नहीं पकड़ेगा। और ये अरबी, गुइया, आलू, केला, ये सब में थोड़ा अजवाइन तड़का लगाकर, हींग लगाकर खाइएगा, कुछ नहीं करेगा, नुकसान नहीं होगा। थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी सी बातें हैं, उनको हम लोग लागू करने में विजय पा लिया तो स्वस्थ रह सकते हैं। सिर्फ दाल, चावल, रोटी, सब्जी, अचार इससे नहीं है। हमने बना दिया, अच्छा बना दिया, ये नाम कमाने की बात नहीं है। बात यह है, इतना गौर से करना है कि हमारे शरीर क्यों जन्म लेकर मनुष्य के रूप लेकर इस धरती पर आया और कैसे जीना है, ये सोचकर अगर हम लोग एक एक कदम उठाएंगे तो ठीक रहेगा, हम भी खुश रहेंगे, दूसरों को भी खुश रहने का मार्ग बता सकते हैं। मैंने एक बार हमारे सीनियर प्रोफेसर के भाषण में सुना है, बड़े महान लोग, ऋषि योग, ऐसे लोग जिनको जिन, जिन्होंने दिव्य स्थिति को पहचाना, उनकी खाना वो लोग कैसे ग्रहण करते हैं और उनकी चावल धान्य कुछ भी कि, किस खेती से बन के आता है और वो किसान किस मनोस्थिति में रहकर उसको बोया और फसल काटा और जिन्होंने उसको खरीदा, जिन्होंने उसको बनाया, यहाँ तक घर में आ तक करके हम लोग बनाते हैं, महिलाएं बनाती हैं, उनकी मनोस्थिति जिस तरह से होगा उसी तरह भोजन पर सर्व करेंगे, परोसेंगे। उस समय उनकी मन स्थिति क्या होगा, इसके मुताबिक ही खाने वाले का मनस्थिति भी बना रहेगा। तो ये बात नहीं कि मैंने बना दिया करके, कहाँ किस दुकान से आया है, किसान किस किसान ने किस स्थिति से उसको बनाया है, इन सब के मुताबिक ही हमारे आरोग्य बनता रहता है। इसीलिए ही कायाकल्प में बताया गया है, मुट्ठी भर अ, भोजन को हाथ में लेकर 10 बार अश्विनी मुद्रा डाल करके, ओजस डाल करके फिर खाइएगा। इससे क्या होगा, जो भी उसमें अच्छी बातें होनी है बढ़िया, वो होगा, ठीक से हजम होगा। इसलिए कायाकल्प में ये बताया गया कि कितने लोग इसको लागू कर रहे हैं मुझे मालूम नहीं है, लेकिन हम कुछ भी भूल जाएँ भोजन के समय ज़रूर ये करते हैं। मुट्ठी भर की भोजन में, उस अन्न में जितने लोगों की मेहनत है, वो सब्जी, वो दाल, वो तेल, वो मिर्चा, कुछ भी हो, उनको धन्यवाद भी अ, हो जाएगा, दे सकते हैं। और हमारे अंदर पेट में जाकर हजम होने वाली वो कार्य भी अच्छी तरह से चलेगा। थोड़ा सा मेहनत कीजिए, थोड़ा सा याद रखिए। अ, सभी लोग खाना बनाते हैं, खाते हैं, उसके बिना हो नहीं सकता है कुछ भी, उसके लिए ही मेहनत करते हैं हम लोग, कमाते हैं। लेकिन भोजन का मतलब सिर्फ भोगने का नहीं है, हमारे जीने के लिए हम लोग खाते हैं, खाने के लिए नहीं जीते हैं। ये बात जरूर याद रखिएगा, स्वस्थ रहिएगा, अच्छा सा मतलब सेवा करने की पूरा ताकत आपको गुरु की कृपा से मिल जाएगा। आ, इसी आ, समय यही बात बोलकर मैं अपनी भाषण को खत्म करती हूँ। जो मौका हमको मिला बहुत अच्छा लगा हमको, जिन्होंने हमको ये मौका दिया उनको धन्यवाद देते हुए, आ, भोजन का समय भी हो गया होगा, सबको बना के रखा होगा या थोड़ा सा आखिरी वाला काम होगा। सभी लोग अच्छा सा खाइए, ये ना सोचिएगा कि स्वास्थ्य के लिए इतना बता दिया, मैं क्या करूँ, ऐसे बना दिया, आज फ्राई बना दिया, ठीक है खाइएगा, अच्छा सा खाइएगा, कायाकल्प जरूर कीजिएगा खाने से पहले। स्वस्थ रहिए, अच्छा सा खुश रहिएगा। पूरे विश्व में सुख समृद्धि और शांति हो, पूरे विश्व में सुख समृद्धि और शांति हो। ये कोरोना नामक एक राक्षस से पूरे विश्व के लोग बाहर आ जाएँ और सब लोग अच्छे भोजन ग्रहण करके स्वस्थ जिए, ये मेरी दुआएँ हैं। जिए संसार, जिए संसार, जिए समृद्ध।
जिए संसार, जिए संसार, जिए समृद्ध। बहुत बहुत धन्यवाद रुक्मणी जी। आप तो बोल रहे थे खाना की याद दिला रहे थे। एक एक तिरुक इसी समय में तिरुकुरल में एक अच्छा खासा कपलेट है, उसको भी मैं सबके लिए एक बार शेयर करना चाहता हूँ।
हाँ, हाँ।
जब कान के लिए भोजन नहीं है तभी पेट के लिए भोजन की जरूरत है।
ना ठीक है। आ, वही है।
जब आप इतनी अच्छा सुंदर आप समझा रहे थे भोजन के बारे में, तो हमें ऐसा भूख तो नहीं लगा था, फिर भी हाँ आपने सही समय पर
नहीं ठीक है, कोई बात नहीं।
हाँ।
भोजन का याद दिला दिया। हाँ, अभी सभी श्रोताओं की ओर से इस भाषण के लिए आपको धन्यवाद करते हैं।
हुँ, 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 हुँ।
अब सवाल जवाब के लिए मंच खुला है। अपने प्रश्न पूछने के पहले कृपया जूम ऐप में हाथ बढ़ाएँ बटन पर क्लिक करें। जब आप प्रश्नों की तैयारी करते हैं, हमारे पास कुछ महत्वपूर्ण घोषणाएँ हैं। Kundalini yoga dot E D U dot I N एक हम, हमारे आधिकारिक वेबसाइट है, जिसमें आप सभी कोर्सेस जो विश्व समुदाय सेवा संघ द्वारा सिखाया जाता है, सब में आप शामिल हो सकते हैं। Kayakalpa yoga dot E D U dot I N जिसमें आप कायाकल्प योग घर पे बैठे-बैठे सीख सकते हैं। ये ऐप आजकल एंड्रॉयड ऐप में भी उपलब्ध है। हमारी मासिक पत्रिका अनबोली, जिसमें आप स्वामी जी की सभी भाषणों को बहुत आसानी से सुन सकते हैं। Sky Yoga TV, S K Y Y O G A T V, ये हमारा फेसबुक और यूट्यूब का चैनल का नाम है। हमारे साथ जुड़े रहें और अपने प्रिय प्रोफेसरों के सभी प्रवचनों को आप इसमें सुन सकते हैं। vethathiri के कर्मयोग के सिद्धांतों के अनुसार समाज के अच्छे कारणों के लिए आय का एक प्रतिशत दान देने का सुझाव दिया जाता है। जैसा कि आप में कुछ लोग जानते हैं, ये दान व्यय नहीं है बल्कि निवेश है। आप एक अच्छे कर्म के रूप में जितना भुगतान करते हैं उससे अधिक आपको मिल जाता है। हम आपको अनबोली ऐप के माध्यम द्वारा या आधिकारिक website vethathiri dot E D U dot I N के द्वारा विश्व समुदाय सेवा संघ के लिए दान देने के लिए आपको आमंत्रित करते हैं। इस दान के लिए धारा अस्सी जीव का छूट भी उपलब्ध है। आप प्रश्नोत्तर सत्र के साथ आगे बढ़ते हैं। कृपया अपना नाम और स्थान के साथ अपना परिचय दें। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि अपने प्रश्नों के सीधा बताएँ। अभी धनलक्ष्मी जी ने हाथ उठाया है। धनलक्ष्मी जी, हम आपको अनम्यूट कर रहे हैं, कृपया अपना सवाल पूछिए। धनलक्ष्मी जी, अ, हमारी तरफ से हम अनम्यूट कर दिया, आप अपनी साइड से एक बार देखिए। हाँ जी,
J S N sir, J S अमृत। रुक्मणी जी, आप आज का भाषण बहुत बहुत बढ़िया था। अ, सरल से अ, समझने की तरह आपका भाषण आज था। अ, मेरे लिए एक प्रश्न है, रात के लिए आ, आप अ, खाना का टाइम ना, अ, अभी अ, खाना के लिए इडली अच्छा है और रोटी अच्छा है या चावल अच्छा है?
हाँ, हाँ। नहीं।
अ,
<laughs> रात के समय जो है, जो जल्दी हजम होता है उसको खाना है। आपने क्या बनाया मुझे नहीं मालूम है।
अ, <laughs> नहीं नहीं नहीं, कॉमन से, कॉमन की, कॉमन के रूप से भोजन अच्छा है।
<laughs> घर पे क्या बनाया मालूम नहीं है। नहीं, ऐसा अच्छा, अच्छा, आ, आ, जन, मतलब ऐसे आम तौर पे जो अच्छा सा सही, अ, जल्दी से ग्रहण, अ, हजम हो जाए वही सही खाना खाना है। जाल, ज्यादा तेल वाला आइटम नहीं खाना है।
ठीक है, जो मतलब स्टीम हुआ है, पक, पका हुआ है, तेल का आइटम ना हो, ऐसे खाना खाना है।
वो सब बूटा के लिए ना, बच्चों के लिए जनरल एज ने के वाले के लिए।
हाँ हाँ हाँ। नहीं, बच्चे तो हाँ बच्चे तो करेंगे ही, बच्चे जिद करेंगे, थोड़ा सा आराम से स- समझा दीजिए उनको भी क्या खाना है करके। स्वास्थ्य के लिए जो अच्छा है उसी को रात में अच्छी तरह जल्दी हजम हो जाए ऐसे ही खाना खाना बेहतर है। ठीक है जी।
हाँ ठीक है, ठीक है, Thank you, धन्यवाद।
अच्छा।
धन्यवाद धन्यवाद धनलक्ष्मी जी।
धन्यवाद जी समृद्ध।
आ, इसके अलावा और किसी का कुछ सवाल है? ओके, अभी कोई आ, नारायणन कन्नन जी का हाथ है। नारायणन कन्नन जी, अभी हम आपको अनम्यूट कर रहे हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं आप।
नमस्कार रुक्मणी जी, आपने
हाँ जी समृद्ध, नमस्कार, नमस्ते।
जीभ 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 में जीरा बहवा कर आप नियंत्रण भी डाल रही हैं।
अयो।
जिह्वा का जिह्वा का सुशासन हो या जो है मन का सुशासन हो, आप थोड़ा समझ दीजिए। जीरा बहलवा कर जो है नियम भी डाल रहे हैं वैसे हैं?
नियम, नियम से खाने से क्या होगा, आप अच्छी तरह समझते हैं खुद, आपको कौन समझा सकता है बताइए। स्वाद भी हो और स्वास्थ्य भी बने, हम कोई <laughs> नियम नहीं डाल रहे, गुरुजी ने बताया ऐसे रहने से, ऐसे खाने से हम लोग स्वस्थ रह सकते हैं। स्वास्थ्य के साथ स्वाद भी मिला दीजिए, कोई अंतर नहीं है उसमें। आपको कौन रोक सकता है बताइए। आप अच्छी तरह समझते हैं, बेहतर समझते हैं अ, स्वास्थ्य क्यों रहना है और ये धरती पर हम लोग क्यों आए हैं जन्म लेकर, अ, उसी के अनुसार गुरुजी ने जो बताया इस मार्ग पर अच्छा सा चलिए, सेवा के हम लोग लायक बन जाएँ, यही है उनका कहना। ठीक है जी।
तब जीरे को बंद करना पड़ेगा वैसे।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, उसको बंद ना कीजिए, उसमें भी थोड़ा सा प्रयत्न करके मात्रा लाइएगा, अच्छा होगा। थोड़ा कठिन है लेकिन कठिन मार्ग में चलना, अ, चलने से विजय पा सकते हैं ना।
ठीक है।
जो भी मतलब विजय पाए हैं वो क-, कष्ट करके ही आए हैं, मेहनत करके ही आए हैं। पहले शुरू शुरू में थोड़ा कठिन रहेगा, फिर बाद में वही रास्ता अपनाने से अच्छा भी रहेगा। ठीक है जी, आपको सवाल ठीक रहा?
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।
<laughs> जी ये समृद्ध।
मानना ही पड़ेगा,
हाँ?
मानना ही पड़ेगा।
<laughs> हमारी बात ना समझकर गुरु की बात मान लीजिएगा। मैं कौन होती हूँ, मतलब आवाज ऐसे ही आ रहा है, इस ब-, शरीर को उन्होंने लिया है, उस आवाज में बोल रही हूँ। ये अनुभव भी है, पहले मैं भी ऐसे ही थी, अपने इच्छा से मनमानी करती थी, लेकिन उससे क्या दिक्कत होगा वो अच्छी तरह समझ गई, इसलिए ये बोल रहे हैं। अनुभव ही बोलता है ना हमारी तरफ से।
मैं, मैं नरेश बाबू जी से मैं बहुत नाराज हूँ।
जी ये समझ।
वैसे इतने सारे पकवान थाली भर दिए और केले के पत्ते में भी सजा दिए और ऊपर से, ऊपर से, ऊपर से नियंत्रण वाली बात भी आ रही है, इतना गुस्सैल हूँ।
वही तो मैंने भी बोला, थाली में इतना बना के रखा है। और हाँ, और सब लोग समझेंगे कि नहीं, नहीं, सब लोग यही समझेंगे रुक्मणी जी इतना खा रही है थाली में। <laughs> या घर में आके देखा तो समझ में आएगा कि क्या चीज है हम। <laughs> हाँ।
धन्यवाद। हाँ जी समृद्ध, हम सब उद्भेदन विधि जानते हैं, इतना देखते ही हमारा जैसा आंख से ज- देखते हैं तभी पेट भी भर जाता है, हमें खा के पेट भरने की जरूरत नहीं है।
हाँ, अच्छा। हम्म। मुंह में पानी आता है। हाँ। <laughs> सच्ची में, सच्ची में भरा होता तो हम लोग खाने के लिए बैठ नहीं सकते, वो ऐसे ही पेट भर जाता है।
<laughs>
ये बफे सिस्टम बिल्कुल ही पसंद नहीं आजकल हमको, उस देखते ही मतलब पेट भर जाता है तो खाए क्या बताइए।
देख के ही पे-
हम्म।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ।
हाँ जी, अ, चलिए अभी, अ, अभी,
और कोई और?
अ, अभी हम प्रश्नोत्तर सत्र के अंत में आ गए हैं। सभी सवालों को जवाब देने के लिए रुक्मिणी जी को वापस एक बार धन्यवाद करते हैं। एक बार फिर आज जो ध्यान हमारे साथ किए थे, अ, सरवणन जी और रुक्मिणी जी, दोनों प्रोफेसरों को हम, अ, धन्यवाद देने के लिए तुरियम पर आ जाइए। स्काई प्राध्यापक सरवणन जी, जी एस अमृत। स्काई प्राध्यापक रुक्मिणी जी, जी एस अमृत। उनकी अच्छी सेहत, जी एस अमृत। उनका परिवार, जी एस अमृत। उनकी दिव्य सेवा, जी एस अमृत। दिव्य शक्ति आपको, आपके परिवार को अच्छी सेहत, दीर्घायु, समृद्धि, परम ज्ञान एवं शांति प्रदान करें। कल आलियार ज्ञान मंदिर का कार्यक्रम का ब्यौरा देते हुए हमें बहुत खुशी हो रही है। सुबह साढ़े पांच बजे ध्यान तमिल में नवकेंद्र ध्यान, छह बजे शारीरिक व्यायाम तमिल में, सात बजे अंग्रेजी में नवकेंद्र ध्यान, ग्यारह बजे कल है सवाल जवाब sky professor W C S C smart, uh, director M K Damodaran ji द्वारा, अ, अरुणनिधियर, अ, कोर्स में जो सवाल जवाब किया गया है उसका प्रसारण होगा। अ, ये तमिल में होगा। और सुबह, अ, शाम को छह बजे तमिल में पंचभूत नवज्ञान, नवग्रह ध्यान, साढ़े छह बजे जो सुबह का सवाल जवाब उसका पुनः प्रसारण होगा। साढ़े सात बजे कन्नड़ में तुरीयातीत ध्यान और सात बजकर, अ, आठ, अ, आठ बजे कन्नड़ में प्रवचन होगा कांतराजू जी द्वारा और भाषण है सोवत विलरी। कृपया अधिक भाग-, भागीदारी के लिए साझा करने में समर्थन करें। जैसा कि आप जानते हैं, हर एक मंगलवार मलयालम में और गुरुवार तेलुगु में, शनिवार हिंदी में, रविवार कन्नड़ में, बाकी दिनों में अंग्रेजी में ये सदन चलाया जाता है। हम अपने प्रिय प्रमुख पद्मश्री एस के एम मयलानंदन जी को उनके नेतृत्व और मार्गदर्शन के लिए धन्यवाद देते हैं। कल सुबह आप सबको पुनः भेंट करने की आशा रखते हुए अभी इस सदन का अंत करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जिए संसार, जिए संसार, जिए समृद्ध। पूरे विश्व में सुख समृद्धि और शांति हो।
जी समृद्ध।
पूरे विश्व में सुख समृद्धि और शांति हो। पूरे विश्व में सुख समृद्धि और शांति हो। शांति शांति शांति।
जी समृद्ध।